प्यारे विद्यार्थियों, आप देख रहे हैं हिंदी का question paper, most important questions. इससे पहले मैंने आपको जो क्वेश्चंस दिए हैं आपने तैयार कर लिए होंगे, मुझे पूरा विश्वास है। अब आते हैं हम दूसरे प्रश्न पत्र पर जो कि काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। और यहाँ पर जो पैराग्राफ दिया गया है, पुस्तकालय से बड़ा लाभ ज्ञान वृद्धि, ठीक है। तो ये वाला पैराग्राफ जो है आपको सामने बिल्कुल स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पर जो पहला पैराग्राफ होगा वहां से आपको एक एक अंक के पांच प्रश्न पूछे जाएंगे, यानी कि टोटल पैराग्राफ अगर आप कर देते हैं और सारे के सारे एमसीक्यू रहेंगे, एमसीक्यू रहेंगे, तो पांच प्रश्न एमसीक्यू रहेंगे पहले पैराग्राफ से, और उसके बाद में दूसरा जो पैराग्राफ होगा उसमें छह से लेकर दस तक के प्रश्न रहेंगे। चलिए पहले पैराग्राफ को देखते हैं और इसके आंसर्स को देखते हैं। आपने पूरा का पूरा पैराग्राफ ये पढ़ लिया होगा। अब इसका पहला जो क्वेश्चन है उसकी बात करें तो पुस्तकालय की सबसे बड़ी उपयोगिता है, तो यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए हैं और सही आंसर क्या हो जाएगा, पुस्तकालय की सबसे बड़ी उपयोगिता जो है मनुष्य का ज्ञान बढ़ाने में है, तो ऑप्शन ही इसका करेक्ट हो जाएगा। दूसरा जो क्वेश्चन है इसमें दिया गया है आपसे, मनुष्य के लिए पुस्तकालय का योगदान नहीं है। यहाँ पे नहीं पूछा गया, ध्यान रखना है। तो मनुष्य के लिए पुस्तकालय का योगदान नहीं है, पुस्तकालय क्या योगदान नहीं करता मनुष्य के लिए, तो वो जो है पुस्तकालय जो है अमानवीय बुराइयों को उभारने के रूप में जो है कार्य नहीं करता पुस्तकालय। अमानवीय बुराई मतलब मनुष्य के हित में जो है वो हमेशा हितकारी होता है पुस्तकालय, ना कि अहित करता है। और अमानवीय मतलब मानव की भावना रहित, जिसमें मानव की भावना ना हो तो पुस्तकालय का ऐसा कोई काम नहीं है जिसमें मानव की भावना को खत्म करता हो। तो यहाँ पे द ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, कौन से छात्र अपना अधिकांश समय पुस्तकालय में बिताते हैं? तो वो कौन से छात्र हैं जो अधिकांश समय अपना बिताना चाहेंगे पुस्तकालय में? अगर आपने पैराग्राफ पढ़ लिया तो आपको आंसर मिलेगा, उच्च कक्षा और विशिष्ट योग्यता के इच्छुक जो होते हैं वही लोग जो है पुस्तकालय में समय बिताते हैं। जो उच्च शिक्षा करना चाहते हैं या अपनी योग्यता को विस्तार करना चाहते हैं तो वो अलग-अलग तरीके से जो है क्या करते हैं, अपने नॉलेज को बढ़ाते हैं इनके थ्रू। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है <clears throat> इसमें पूछा गया अवकाश के समय हमारा सच्चा साथी है, तो अवकाश के समय हमारा सच्चा साथी क्या होगा? तो आंसर हो जाएगा पुस्तकालय जो है हमारा अवकाश के समय सच्चा साथी है। पांचों प्रश्न है, उपयुक्त गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक जो है क्या होगा? तो आप बिल्कुल समझ गए होंगे और सही आपने अंदाजा लगाया होगा, पुस्तकालय का महत्व जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से आप पांच प्रश्न करते हैं तो यहाँ पे पांच अंक आपको प्राप्त हो चुके हैं पहले पैराग्राफ से। आगे के जो छह से लेकर दस तक के प्रश्न है इसमें भी पांच प्रश्न रहेंगे एक एक अंक के, और इसको भी करेंगे तो आप पांच अंक प्राप्त करेंगे। ये भी एमसीक्यू पैटर्न ही रहेगा अभी। तो चलिए, जैसे मैंने बताया है आपको पैटर्न मैं इससे पहले वाले वीडियो में समझा चुका हूं। मॉडल पेपर अगर आप लोगों ने मॉडल पेपर मिस कर दिया है, अगर मॉडल पेपर 2023 नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, जाइए और चेक करिए। प्लेलिस्ट में मॉडल पेपर जरूर देख लेना। ये मॉडल पेपर आपके लिए बहुत ही एक जो है रामबाण का काम करने वाला है। तो रामबाण का काम अगर आप निकालना चाहते हैं तो मॉडल पेपर को जरूर पढ़ लें। तो यहाँ पर जो है निम्नलिखित अपठित काव्यांश, अब यहाँ पे काव्यांश दिया, ऊपर जो है गद्यांश दिया था, गद्यांश मतलब वो कहानी दी थी और यहाँ पे कविता दी गई है। आज की दुनिया विचित्र नवीन, ये वाली जो है आपको कविता दी गई है और इस कविता के माध्यम से आपको अगले प्रश्नों के उत्तर देने हैं। आज का संसार नवीन और विचित्र दिखाई देने का कारण क्या है? तो इसका राइट आंसर अगर आप देखेंगे, पैराग्राफ को पढ़ लेते हैं तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा, प्रकृति पर मनुष्य ने विजय प्राप्त कर ली है, इसलिए जो है ये क्या हो रहा है, विचित्र दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे सौ ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसकी बात करते हैं, छूट कर पीछे गया है रह हृदय का देश, पंक्ति का भाव अर्थ आपको बताना है। तो यहाँ पर जो है इस पंक्ति का अर्थ जो है अगर हम बात कर जाए तो कौन सा होगा, अगर आपने पैराग्राफ पढ़ा है तो इसमें सही आंसर हो जाएगा बौद्धिक दौड़ में हृदय या मन का संसार पीछे छूट गया है, ये इसका द ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो आठवां प्रश्न है, बुद्धि का त्यौहार का क्या तात्पर्य है? तो बुद्धि का त्यौहार का तात्पर्य आपको बताना है। तो मनुष्य जो है अपनी बुद्धि बल पर जो है प्रसन्न होता है, यही इसका आंसर हो जाएगा। बुद्धि का त्यौहार का मतलब मनुष्य अपनी बुद्धि बल पर प्रसन्न होता है। इसके बाद जो है जैसे हम त्यौहार पर प्रसन्न होते हैं तो मनुष्य अपनी बुद्धि बल पर प्रसन्न होता है। और मनुष्य की मुट्ठी में है तो मनुष्य की मुट्ठी में क्या है, तो मनुष्य की मुट्ठी में जो है पूरा का पूरा आकाश है, अगर आप देखेंगे इस पैराग्राफ को पढ़ चुके होंगे तो। और दसवां जो इस कविता का जो अंतिम प्रश्न है जो आपको कविता से देना है, उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक जो है क्या होगा, तो यहाँ पे मानव का हुक्म जो है इसका उचित शीर्षक माना जाएगा। तो यहाँ पे सौ ऑप्शन करेक्ट होता है। और जो ग्यारहवां प्रश्न है ये आपका किसी भी पैराग्राफ से नहीं है, डायरेक्ट आपकी बुक से है। ग्यारहवां और बारहवां प्रश्न बुक से मिलेगा। अब आगे के सारे प्रश्न जो है आपके ऊपर डिपेंड करेंगे। तो यहाँ पर जो है लेखिका ने जब एक सिक्किमी युवती से पूछा क्या सिक्किमी हो, तो उसने जवाब दिया, आंसर क्या हो जाएगा, मैं इंडियन हूं। सौ ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, जॉर्ज पंचम की नाक पाठ की लेखक विद्या है कैसी है, तो ये जो लेखन विद्या है व्यंग्यात्मक है, यानी व्यंग्य किया गया है पूरे सिस्टम पे। इसके बाद आइए आपके जो प्रश्न होते हैं आपके फिलअप्स वाले, तो ये क्वेश्चंस आपको मिलेंगे और इनके आंसर्स आपको देने हैं। जिस शब्द से किसी एक ही जाति की वस्तु का समान रूप से बोध होता हो उसको खालिस्तान संज्ञा कहते हैं, तो उसको हम जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। इसमें तो इसने बोल दिया कि जातिवाचक संज्ञा, क्योंकि यहाँ पे जाति की बात कर दी, जातिवाचक संज्ञा हो गया, ठीक है। इसके अलावा जो है जो शब्द संज्ञा के स्थान पर किसी वाक्य में प्रयुक्त होता है उसे हम क्या कहते हैं, तो उसे सभी को पता है, उसे हम सर्वनाम कहते हैं, सर्वनाम कहते हैं, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को क्या कहते हैं, तो उसको हम विशेषण कहते हैं। यहाँ पे सारी डेफिनेशन है, ध्यान रखना, एक एक नंबर में डेफिनेशन भी पूछ सकता है आपसे, क्योंकि नीचे एक एक नंबर के क्वेश्चन शुरू होंगे तीन नंबर से, और बारह प्रश्न आएंगे यहाँ पे। कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद होते हैं, तो कर्म के आधार पर जो है क्रिया के दो भेद होते हैं, आपको अच्छी तरह से पता है। इसके बाद जो है अधमरा शब्द में उपसर्ग कौन सा है, तो इसमें अध जो है आपका उपसर्ग है, सभी को पता होगा। और जो है धार्मिक और सामाजिक शब्दों में कौन सा प्रत्यय है, तो इसमें एक प्रत्यय लगा हुआ है। तो इस तरह से ये क्वेश्चंस हो गए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब यहाँ पे जो एक एक अंक के आपको बारह प्रश्न देखने को मिलेंगे, क्वेश्चन नंबर तीन से लेकर सोलह तक। तो ये सारे के सारे प्रश्न जब आप करेंगे तो आपको बारह अंक यहाँ से प्राप्त हो जाएंगे। ऊपर आपने जो है पांच अंक प्राप्त कर लिए थे, ठीक है, पांच के बाद में आपने ये दो अंक प्राप्त कर लिए थे, तो आपने जो है टोटल मिला के पहले स्टार्टिंग में पहले पैराग्राफ से पांच अंक, जो पहला वाला पैराग्राफ था इससे पाँच अंक, फिर दूसरे वाला पैराग्राफ से भी पाँच अंक, दस अंक, और जो है ये ग्यारह और बारहवां क्वेश्चन करके बारह अंक तो आप यहाँ से प्राप्त कर चुके हैं, और छह अंक जो है आपको यहाँ से मिलने वाला है रिक्त स्थान की पूर्ति से, और फिर बारह अंक मिलेगा आपको इस सभी एक एक नंबर के प्रश्नों से। तो यहाँ पर जो है आपसे पूछा गया है यण संधि का सूत्र, बिल्कुल ध्यान रखिएगा, यूपी बोर्ड में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो ये ये आपका इको यणची होता है, इसका सूत्र बहुत इंपॉर्टेंट सूत्र है, ये कभी-कभी पूछता ही पूछता है। उदाहरण आप दे सकते हैं यदि प्लस अपि यद्यपि, ठीक है। इसके बाद तत्पुरुष समास की परिभाषा जो है आपको बता देना है, हमने लिख दिया है, आप पढ़ सकते हैं। मैं फटाफट आपको आंसर्स देते जा रहा हूं, कोई भी क्वेश्चंस का हम आंसर्स डिस्कस करते हुए चलेंगे, किसी दूसरे चैनल की तरह नहीं है कि इस तरह से आप देख लो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ऐसा कुछ नहीं। हम सारे आंसर्स को देंगे ताकि आप लोग उनको देख करके एक बार जाएं जब एग्जाम में तो संतुष्ट रहें कि हम पढ़ने, पढ़ के कुछ ना कुछ आए हैं और बेहतरीन करके जाएंगे। और एक भी प्रश्न छोड़ना नहीं है एग्जाम में, चाहे आता हो या ना आता हो, थोड़ा सा अपना आइडिया लगाइए और कुछ मैं जो आपको पेपर्स दे रहा हूँ इनसे सारा सारा आपका प्रश्न पत्र सॉल्व हो जाएगा। घर का दीपक बुझना मुहावरे का अर्थ बताना है, सभी को पता है। और एक मान्य, एक मयान में दो तलवार नहीं रहती, लोकोक्ति का अर्थ जो है आपको बताना है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसकी बात करते हैं, हालदार साहब के स्वभाव की कौन-कौन सी विशेषताओं, विशेषताओं का परिचय मिलता है, तो ये आपको बताना है। तो इसका आंसर जो है आप नीचे देख सकते हैं, ये आंसर है। नेक्स्ट जो पार्ट है इसमें पूछा गया है, क्या आप भी मानते हैं कि लेखिका मन्नू भंडारी को उपलब्धियां संयोगवश मिली थी, तो ये आप जो है बता सकते हैं इस तरह से आंसर लिख करके। शहनाई बजाते समय शहनाई का प्याला कब और किस ओर और क्यों घुमा दिया जाता है, ये आपको बताना है। तो इसका आंसर यहाँ पर नीचे है। इसके बाद में गोपियां अपनी तुलना हारिल के पक्षी से क्यों करती हैं, ये बताना है। और यहाँ पर जो है मारत हूं पापरिय तुम्हारे, लक्ष्मण के परशुराम से, लक्ष्मण ने परशुराम से ऐसा क्या क्यों कहा था, ये आपको बताना है। तो इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, इसका आंसर मैंने लिख दिया है और कहीं कोई मात्रा की मिस्टेक हो तो देख लेना, क्योंकि टाइपिंग करते समय हो सकता है मैं भी थोड़ी मात्रा एक हो जो इधर उधर हो जाए। बादल को अनंत के घन कहने से कवि का क्या तात्पर्य है, और चूहे के बिल से सांप निकालना देख बच्चों की क्या दशा हुई, सांप निकलता देख, ठीक है, चूहे के बिल से सांप निकलता देख बच्चों की क्या मनोदशा हुई, ये आपको बताना है। मूर्तिकार यों का, यहाँ पे देखिए थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, मूर्तिकार तो कलाकार था पर जरा से पैसे, पैसे से लाचार था। तो ये इस तरह से ये लाइन है। लेखक ने इस कथन से मूर्तिकार के चरित्र पर क्या प्रकाश डाला है, ये एक नंबर में पूछा गया प्रश्न है और इसका आंसर आप लिख सकते हैं। खंड ब की बात करें तो यहाँ पर तेरह प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे दो दो अंक के, ठीक है, यानी आप तेरह प्रश्न करते हैं तो छब्बीस अंक यहाँ से प्राप्त होंगे। खंड ब जब आपका स्टार्ट होगा, इसमें जो है वो लंगड़ा क्या जाएगा फौज में, पागल है पागल कैप्टन के प्रति पान वाले की, इस टिप्पणी पर अपनी प्रतिक्रिया आपको लिखनी है कि आप अपने शब्दों में किस तरह से इसको व्यक्त करेंगे। बाल गोविंद का संगीत जाग रहा है, जाग रहा है, इस कथन से का आशय आपको स्पष्ट करना है। दो अंक का प्रश्न है, आंसर आपके सामने है। छठा प्रश्न है, नवाब साहब की खीरा सेवन की प्रक्रिया को देख करके लेखक मन मन, मन में जो है विचार क्या क्या आए होंगे, तो वो आपको बताना है। तो इसका आंसर आप यहाँ तक नोट करेंगे। नेक्स्ट जो है, नौबत खान इबादत, नौबत खाने में इबादत नामक पाठ में लेखक ने क्या संदेश दिया है, इसका आंसर भी आप यहाँ से नोट करिए। नेक्स्ट जो है, मर्यादा ना लही के माध्यम से कौन सी मर्यादा ना रहने की बात की गई है, तो इसका आंसर भी आप नोट कर लेंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, लक्ष्मण के आचरण को सभा के लोगों ने अनुचित क्यों बताया था, ये भी आप नोट करिए। और नेक्स्ट जो है आपका पाठिका थी वह धुंधले प्रकाश की कुछ तुकों और कुछ लयबद्ध पंक्तियों की, तो पाठिका थी। इन पंक्तियों को पढ़ने पढ़कर लड़की ने जो छवि आपके सामने उभर आपके सामने जो उभर के आई है उसे आप शब्दबद्ध कीजिए, यानी कि अपने शब्दों में लिखिए। तो उसका आंसर को इस तरह से लिखेंगे। फागुन में पक्षियों का व्यवहार कैसा होता है, अट न रही कविता के आधार पर आपको बताना है। इसके बाद जो है नेक्स्ट आपका माता का आंचल पाठ के से बाल स्वभाव की क्या विशेषता का पता चलता है, इसको आपको बताना है। जॉर्ज पंचम की लाट की नाक को पुनः लगाने के लिए मूर्तिकार ने क्या प्रयत्न किए थे, ये बता देना है। अच्छा, यहाँ पर देखिए, दनादन फोटो खिंचवाने की बजाय मैं उस सारे परिदृश्य को अपने भीतर लगातार खींच रही थी। कटाव के प्राकृतिक सौंदर्य से लेखिका किस प्रकार प्रभावित थी, ये आपको बताना है। तो इसका आंसर यहाँ से नोट करिएगा। नेक्स्ट जो पार्ट है इसमें आपसे पूछा गया मन्नू भंडारी या यशपाल, मन्नू भंडारी या यशपाल का जीवन परिचय और उनकी कविताएं जो उनकी कृतियां हैं उन पर संक्षिप्त में आपको थोड़ा सा प्रकाश डालना है। तो मन्नू भंडारी का आप बता सकते हैं, रचनाएं मैंने नीचे लिख दी हैं। और इसी तरह से यशपाल का अगर आप देते हैं, क्योंकि इसमें ऑप्शन मिलेगा आपको अथवा का, अगर यशपाल का लिखना चाहें तो घबराने की जरूरत नहीं है, मैंने आंसर दिया है। अब यशपाल की कहानी संग्रह, उपन्यास कोई भी आप ध्यान रखते हैं, इनकी जीवन शैली मैंने यहाँ पे दे दी है, कब मृत्यु हुई, कर से उन्होंने जन्म लिया। इसके बाद जो सोलहवां प्रश्न आएगा उसमें आपको ऋतुराज या किसी एक फिर से आपको पूछा जाएगा, ऋतुराज या गिरजा कुमार माथुर, तो दोनों को मैंने यहाँ पे आंसर दिया है। ये है आपका ऋतुराज का, उनकी रचनाओं के बारे में थोड़ा सा, और जो है गिरजा कुमार माथुर के ऊपर भी हमने लिख दिया है। तो आपको अथवा में से कोई एक ही करना होगा, ध्यान रखिएगा। सारे प्रश्नों को उत्तर दे रहा हूँ, आपने अभी तक नहीं पढ़ा होगा उनको पढ़िए, और जितने आपको पेपर दे रहा हूँ ढंग से पढ़ लीजिए। सारे I M P, top I M P में दे रहा हूँ, छठे हुए प्रश्न दे रहा हूँ आपको। और जो मैंने आपको बता दिया 2023 का पेपर अगर अभी तक आपने नहीं देखा मॉडल पेपर, तो वो आप सबसे बड़ी मिस्टेक कर चुके हैं और अब करने वाले हैं। आपके पास समय है, मॉडल पेपर को एक बार जरूर दृष्टिगत कर लीजिएगा, मतलब आपको चलते हुए रनिंग में देखना है कि मॉडल पेपर कैसा है, ठीक है। उसी के आधार पर जो है आपका प्रश्न पत्र आएगा, जो कि यहाँ पर आपको मैं दिखा रहा हूँ। और यहाँ पे निम्नांकित पठित पद्यांश के सप्रसंग व्याख्या करनी है। ये तीन अंकीय प्रश्न होंगे यहाँ पर सत्रह नंबर से, और इसमें अथवा भी मिलेगा आपको। तो दो पद्यांश दिए जाएंगे, पद मतलब दो कहानी दी गई है, एक तो ये कहानी दी गई है और एक ये नीचे है, तो दोनों में से किसी एक का सप्रसंग व्याख्या करनी है। मैं जो है आपको पहला वाला जो प्रसंग है उसकी बता देता हूँ, हालदार साहब का जो आपको क्वेश्चन दिया गया है उसकी बात करते हैं। तो इसको मैंने है यहाँ पर करवा दिया है, तो आप जो है हालदार साहब की व्याख्या कर देंगे, ठीक है। तो इस तरह से ये खत्म हो जाएगा व्याख्या इसकी। तीन अंक जो है आपको इतना पूरा लिखने पर मिलेगा। संदर्भ और प्रसंग में क्या लिखते हैं मैं बता चुका हूँ। संदर्भ और प्रसंग में जो है आपको कौन सी पाठ से ये ली गई है, कौन से पाठ्य पुस्तक में लिया गया है, कौन से पाठ का नाम क्या है और ये उसके लेखक का भी नाम आपको बताना है। और अगर आप बताना चाहते हैं कि इस लाइनों में क्या प्रकट किया गया है, क्या बताना चाहते हैं, तो वो आप लिख सकते हैं। अगर नहीं आता है तो नहीं लिखें, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको पाठ, पाठ का नाम, उसके लेखक का नाम और किस बुक से संकलित है, ये सारी चीजें आपको लिखनी होगी। संदर्भ और प्रसंग में व्याख्या में जो है इन लाइनों का मतलब बताना होगा कि ये लाइनें जो दी गई हैं यहाँ पे छोट छोट थोड़ी सी, इसका मतलब क्या है, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है, निम्नलिखित पठित पद्यांश की सप्रसंग। अब यहाँ पे जो है कविता दी जाएगी, कविता भी आपको दो दी जाएगी, दोनों में से कोई एक ही करना होगा, या तो आप ऊपर वाला करिए या नीचे वाला करिए। दोनों कविताओं में से किसी एक का जो है सप्रसंग व्याख्या करेंगे तो आपको फिर से तीन नंबर मिलेंगे। तो सबसे पहले हमको संदर्भ और प्रसंग लिखना है, तो मैंने एक का जो है संदर्भ जो है दंतुरित मुस्कान, ठीक है, छोटे से जीवन की कैसी ये कथाएँ आज कहूँ, ठीक है। और यहाँ पर जो है देखो, धन्य तुम, तुम्हारी माँ भी धन्य, तो ये है दंतुरित मुस्कान से, ठीक है ना। तो ये जो है दंतुरित मुस्कान, देखो ये लिखा हुआ है दंतुरित मुस्कान, तो यहाँ पर हमने दंतुरित मुस्कान वाला जो है कर दिया है, इसकी व्याख्या भी यहाँ पे बता दी है। इसके बाद उन्नीसवां जो प्रश्न है, इसमें भी आपको अथवा पाठ मिलेगा। गर्मियों की उमस भरी शाम को भी बाल गोविंद भगत किस प्रकार शीतल और मनमोहक बना देते थे, इसकी शब्द सीमा जो है आपको साठ रखनी है लगभग लगभग, और तीन अंक का प्रश्न है। अगर आप ऊपर वाला नहीं करना चाहते हैं तो नीचे वाला कर सकते हैं। लखनवी अंदाज पाठ का शीर्षक क्यों दिया गया है, इसका रीजन आपको बताना है। तो मैंने बाल गोविंद भगत वाला जो है आंसर दे दिया है, आप नीचे वाले आंसर को देख सकते हैं, तैयार कर सकते हैं। इसी में आपका बीसवां जो प्रश्न है, इसमें भी आपको अथवा प्रश्न मिलेगा, जिसमें ऊधो तुम हो अति बड़भागी वाला जो क्वेश्चन है, इसमें आपको सूरदास क्या संदेश देना चाहते हैं, बड़भागी कहने का क्या आशय है, ये आपको बताना है। कवि निराला ने बादलों को बाल कल्पना से के से पाले क्यों कहा है, स्पष्ट आपको करना है। तो यहाँ पर जो है हमने गोपियों वाला जो क्वेश्चन है उसको कर दिया है। आप चाहें तो कवि निराला की बादलों बाल कल्पना वाले पाले से आपको करना है। और इसके बाद खंड द जो है, इसमें बड़े प्रश्न आते हैं, जिसमें आपको चार अंक का पहला प्रश्न इक्कीसवां दिखेगा, जिसमें आपको तीन चार निबंध देखेंगे और उनमें से कोई एक निबंध लिखना होगा जिसका शब्द सीमा साढ़े तीन सौ के आसपास रहेगी। जैसे कि राष्ट्रीय सुरक्षा और विज्ञान, तो यहाँ पर राष्ट्रीय सुरक्षा और विज्ञान में प्रस्तावना भी लेनी है और इसमें अग्रे अस्त्रों का प्रयोग जो है राष्ट्रीय सुरक्षा में विज्ञान, राष्ट्रीय रक्षा सेना, उपसंहार, ये सभी पॉइंटों को लिखना है, ये चीज़ ध्यान रखना है। इस तरह से बेरोजगारी एक समस्या में भी जो है आपको इन सभी पॉइंटों को लिखना ही होगा, तभी जाके आपको पूरा नंबर मिलेगा। विद्यार्थी अनुशासन अगर आप लिखना चाहते हैं तो उसमें आपको ये पॉइंटें लिखने होंगे। और जो है मरुभूमि जीवन की धन जल जो है अगर आप ये लिखना चाहते हैं तो उसमें भी आपको इन सब चीज़ों को लिखना होगा। मैंने उत्तर दिया है विद्यार्थी एवं अनुशासन का, जो यहाँ पर आपको स दिखाई दिया विद्यार्थी और अनुशासन में, उसमें हमने अनुशासन का अर्थ और महत्व बताया है।
विद्यार्थी जीवन में अनुशासन की आवश्यकता क्या है ये बताया है, विद्यालयों में अनुशासन की स्थिति कैसी है ये बताया है, उपसंहार भी करा है। तो यानी कि सभी चीज़ आपको बताना है, अनुशासन का अर्थ और महत्व क्या होता है, विद्यार्थी जीवन में अनुशासन की आवश्यकता क्या है, ठीक है। उसके अलावा जो है विद्यालय में अनुशासन की स्थिति कैसी है और उपसंहार जो है लिखते हुए खत्म कर देना है, आपका क्वेश्चन कंप्लीट होता है। बाईसवां जो प्रश्न है इसमें आएगा आपका लेटर, जिसमें अपने मोहल्ले में आए दिन चोरियां हो रही हैं तो उसकी रोकथाम के लिए आपको थाना अध्यक्ष को जो है पत्र लिखना है। और फिर अथवा में आपको दिया गया है कि आपके पिताजी दुर्घटनाग्रस्त हो जाने पर आपके मित्र संभव ने आपकी बहुत सहायता की तथा आपको स्थिति का सामना करने का जो है हौसला दिया, उसे धन्यवाद करते हुए पत्र लिखना है, यानी कि आपके दोस्त को पत्र लिखना है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले जो हम चोरियों की बात करें तो यहाँ पर जो है आप चोरियों वाला जो है आपने पहले अपना उत्तर लिखेंगे कि उत्तर में जो है आपका एड्रेस आएगा। मैं ये पहले ही बता चुका हूँ तो बार बार उस चीज़ को हम डिस्कस नहीं करेंगे। दिनांक लिखना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद में सेवा में जो भी कार्यालय पत्र होते हैं उनको सेवा में लिखते हैं, उसके बाद जिसको भी लिखते हैं उसका नाम लिखेंगे, एड्रेस लिखेंगे और जो है विषय जरूर मेंशन करेंगे कार्यालय पत्र में। और यहाँ पर जो है महोदय को बता देंगे कि हम किस वजह से परेशान हैं और ये सारी चीज़ें लिख देंगे। सर धन्यवाद करते हुए जो भी आपको नाम दिया है अगर लेटर का क्वेश्चन में तो लिखेंगे, नहीं लिखा है तो क ख ग लिख करके भी छोड़ सकते हो। इसके अथवा पार्ट का भी आप आंसर लिख सकते हो, जिसमें आपके पिताजी के दुर्घटनाग्रस्त हो जाने पर आपके मित्र संभव जो थे उन्होंने आपकी सहायता की है, तो आप उसको जो है एक जो है हौसला उसने आपको दिया था तो उसको धन्यवाद करते हुए आपको एक पत्र लिखना है, धन्यवाद पत्र जो है आपको लिखना है। तेईसवां जो अंतिम प्रश्न रहेगा, आपके शहर में नया वाटर पार्क खुला हुआ है, इसमें रोमांचक झूले लगे हैं, ठीक है, मनोरंजक खेल है, खान पान की व्यवस्था है, इसके लिए आपको एक विज्ञापन तैयार करना है। इसी के अथवा पार्ट में फिर से आपको विज्ञापन के लिए ही बोला जाएगा, आपके पिताजी अपनी पुरानी कार बेचना चाहते हैं तो जो है आप पूरा विवरण देते हुए एक विज्ञापन जो है आपका विज्ञापन का आलेख तैयार करना है। तो दोनों में से कोई भी एक करेंगे, बस आपको एक ही करना है। जैसे कि मैंने यहाँ पे आपको एक जैसे वाटर पार्क का दिया, तो वाटर पार्क खुल गया, खुल गया, खुल गया, मनोरंजक वाटर पार्क, और जो भी ऊपर डिटेल जो क्वेश्चन में दी गई है कि इसमें क्या क्या हमको दिखानी है, मनोरंजक झूले हैं, मनोरंजक खेल है, खान पान की व्यवस्था है, पानी के खेल है, तो ये सारी चीज़ें हम इसमें इसमें इस पार्क में खेल कूद, मनोरंजक रोमांचक झूले, पानी के खेलों, तैराकी आदि की व्यवस्था है। खान पान हेतु उत्तम भोजनालय भी यहाँ पर है। प्रवेश जो है प्रातः आठ बजे से साढ़े चार बजे तक, टिकट द्वारा रहेगा। एक बार पधार कर आ, कर आनंद उठाएं और चाहें तो आप यहाँ पे मोबाइल नंबर जो है आप अपना मेंशन कर सकते हैं, डैश डैश करके nine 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 X X X X X इस तरह से कर सकते हैं। तो ये प्रश्न पत्र जरूर तैयार करिएगा। इससे पहले मैंने आपको दो प्रश्न पत्र दे दिए हैं, मॉडल पेपर जरूर देखिए। और उसके अलावा जो आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो अभी मेरे पास दो पेपर और आ गए हैं तो उनको भी मैं देखता हूँ, कोशिश करता हूँ कि समय निकाल करके आपके लिए उसको भी अपलोड कर दूँ, ताकि आप लोग जब पढ़ के जाएँ तो आपको ये विश्वास हो जाए कि जब आप एग्जाम में जा रहे हैं तो कुछ पक्का बहुत बड़ा स्कोर करके आने वाले हैं। Thank you very much, have a good day. Share करना बिल्कुल ना भूलें। सारे प्रश्न पत्र मैं आपके कराऊंगा, चाहे आपका अभी नेक्स्ट पेपर जो है उसके करवाऊंगा, साइंस का, आपका मैथ्स का, है, संस्कृत का, ये सारे क्वेश्चंस मैं करवाऊंगा, आपको चिंता मत करिए, इनको पढ़ाऊंगा मैं, आपको समझाऊंगा और सारी चीज़ें बताऊंगा। मॉडल पेपर जरूर देखें, मैंने आपको हज़ार बार बोला है मॉडल पेपर देखना ना भूलें। ये सारे मॉडल पेपर्स ऑलरेडी पहले मैंने करवा दिए हैं, तो बोर्ड का मॉडल पेपर जरूर देखें। बोर्ड बड़ी मेहनत से मॉडल पेपर आप लोगों के लिए बनाता है। उसका मेन उद्देश्य है कि आपको पता रहे कि मॉडल पेपर किस तरह का बना हुआ है और कैसे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। Thank you very much, have a good day.